दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ministry Of Rural Development की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी, डायरेक्ट भर्ती रहेगी, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका जिला ग्रामीण विकास अभिकरण खूंटी झारखंड की तरफ से निकाला गया है। यहाँ पर डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपकी किस पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी, टोटल नंबर ऑफ पोस्टें यहाँ पर आपकी क्या रहने वाली हैं, आपकी वैकेंसीज को यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैसे बांटा गया है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी और कैसे आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी पांच अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहेगी सहायक अभियंता यानी असिस्टेंट इंजीनियर के लिए। टोटल यहाँ पर चार पोस्टों पर वैकेंसी है, जिसमें यूआर के लिए दो पोस्टों पर वैकेंसी है और अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पर दो पोस्टों पर वैकेंसी है। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है कनीय अभियंता यानी जूनियर इंजीनियर के लिए यहाँ पर एक पोस्ट पर वैकेंसी है। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ग्राम रोजगार सेवक के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी नौ पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। यहाँ पर आईटीआई वाले अप्लाई कर पाएंगे। बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सहायक अभियंता यानी असिस्टेंट इंजीनियर के लिए। यहाँ पर आपको अनिवार्य योग्यता में बताया है, अगर आपने किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से Civil ब्रांच में बी बी टेक किया है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और अतिरिक्त योग्यता में यहाँ पर आपको बताया है, अगर आपने किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से Civil ब्रांच में एम टेक या P G D C A, M C A या फिर आपने एम एस सी किया है कंप्यूटर साइंस में, तो ये क्वालिफिकेशन आपकी एज ए अतिरिक्त योग्यता में काउंट की जाएगी। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है कनीय अभियंता यानी जूनियर इंजीनियर के लिए। यहाँ पर आपको बताया है, अगर आपने किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से Civil ब्रांच में डिप्लोमा किया है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और इसके साथ ही अगर आपने Civil ब्रांच में बी बी टेक किया है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ग्राम रोजगार सेवक के लिए। यहाँ पर आपको अनिवार्य योग्यता में बताया है, अगर आपने किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इंटरमीडिएट किया है या फिर आपने मैट्रिक परीक्षा के बाद किसी भी ट्रेड में आईटीआई किया है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे।
तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक डिप्लोमा या फिर आईटीआई किया है, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आगे आपको यहाँ पर बताया है कि जो भी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई करेंगे, आपको अपने विश्वविद्यालय संस्थान से रिलेटेड जो भी आपके मान्यता के कागजात हैं वो लोग आपको यहाँ पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में सबमिट करने रहेंगे। अब बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट के बारे में। तो इन पोस्टों में अप्लाई करने के लिए मिनिमम एज आपकी 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आप लोग कैटेगरी वाइज देख सकते हैं, जैसे यूआर के लिए 35 साल, ईडब्ल्यूएस के लिए 35 साल, S C S T male female के लिए 40 साल। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सहायक अभियंता के लिए। तो सैलरी यहाँ पर आपको बाईस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिल जाएगी। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर Civil के लिए। सैलरी यहाँ पर आपको उन्नीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिल जाएगी। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ग्राम रोजगार सेवक के लिए। सैलरी यहाँ पर आपको ग्यारह हज़ार रुपये प्रति मंथ मिल जाएगी। जो बेसिकली यहाँ पर आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहने वाली है। इनिशियली अपॉइंटमेंट यहाँ पर आपकी एक साल के लिए रहेगी, बाकी से आपकी परफॉर्मेंस और रिक्वायरमेंट के हिसाब से आगे एक्सटेंड किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑफलाइन रखा गया है। इस एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर मिल जाएगा, वहाँ से आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर आपसे आपकी बेसिक डिटेल्स मांगी गई हैं। ये सारी जानकारी आप लोगों को यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से फिलअप करनी है और इसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और आपको भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। और ये सभी डॉक्यूमेंट आपके 28 अक्टूबर तक इनके ऑफिशियल एड्रेस पर पहुंच जाने चाहिए। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक डिप्लोमा या फिर आईटीआई किया है इन ब्रांचों में, आप इन पोस्टों के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।